Hello my beautiful souls, welcome back to my channel tarot with Shivi 888। Guys, reading को स्टार्ट करने से पहले लाइक बटन को प्रेस कर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। गाइस, एक जनरल रीडिंग है तो हो सकता है सभी के साथ रेजोनेट हो, हो सकता है ना हो, तो आप इस रीडिंग को पॉजिटिव वे में लीजिएगा। जितना आपसे रेजोनेट हो उसको रखिए, बाकी को इग्नोर कीजिए। और गाइस, एक Timeless Reading है तो जब भी आप इस रीडिंग तक पहुंचेंगे तब भी आपसे रेजोनेट करेगी। और ये रीडिंग सभी ज़ोडिएक साइन के लिए, तो आपका जो भी ज़ोडिएक साइन हो ये रीडिंग आपसे मैच जरूर करेगी। गाइज, uh, हम रीडिंग करेंगे You Vs Third Party, आपके पार्टनर्स आपके बारे में क्या सोचते हैं और Third Party के बारे में क्या सोचते हैं, ठीक है। काफी दिन से मैंने ये टॉपिक नहीं बनाया था, सो आज मैं इस टॉपिक पर बनाने वाली हूँ कि uh, आपके बारे में क्या सोचते हैं, Third Party के बारे में क्या सोचते हैं। प्लीज एंजल्स, मेरे व्यूअर्स के पार्टनर्स Third Party के बारे में क्या सोचते हैं। फोर ऑफ कप्स, मेरे व्यूअर के पार्टनर्स Third Party के बारे में क्या सोचते हैं। प्लीज एंजल्स गाइड करें, मेरे व्यूअर्स के पार्टनर्स Third Party के बारे में क्या सोचते हैं। प्लीज गाइड करें angels. Okay, so guys justice. So guys ये निकल कर आया Third Party के लिए गाइड। सो गाइज पहले मैं Third Party को डिस्कस करूंगी, उसके बाद you know मैं आपके लिए कार्ड्स निकालूंगी। I hope आपको सारे कार्ड्स दिखाई दे रहे हैं। सो गाइज uh, ऐसा मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि आपके जो भी पार्टनर्स हैं ना, वो Third Party का you know प्यार रिसीव करने के लिए मुझे यहाँ पर रेडी नहीं दिखाई दे रहा है। सो ऐसा लग रहा है कि आपके पार्टनर्स जो है ना वो कुछ अलग ही मैनिफेस्ट कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर मैजिशियन का कार्ड आया है। सो ऐसा लग रहा है कि आपके पार्टनर्स कुछ ना कुछ मैनिफेस्ट कर रहे हैं और उसके जस्ट ऊपर फोर ऑफ कप्स का कार्ड है। सो ऐसा लग रहा है कि आपके पार्टनर्स ऐसा मैनिफेस्ट कर रहे हैं कि मुझे you know इसका प्यार नहीं चाहिए, ठीक है। फोर ऑफ कप्स के नीचे ये कार्ड मैजिशियन का निकल कर आया है। ऐसा लग रहा है कि ये जो इस स्थिति में जो आपके पार्टनर्स बैठे हैं ना, यही ये आपके पार्टनर मैनिफेस्ट कर रहे हैं कि उनको Third Party का प्यार नहीं चाहिए। अगर Third Party उनको काफी ज्यादा प्यार मतलब ऑफर कर रही है, एक्सप्रेस कर रही है, तो कहीं ना कहीं ये अपने दिल के दरवाजे Third Party के लिए नहीं खोल रहे, ऐसा मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। आपके पार्टनर कहीं ना कहीं मैनिफेस्ट कर रहे हैं, मुझे ऐसा लग रहा है मैजिशियन का कार्ड है, आपके पार्टनर कहीं ना कहीं मैनिफेस्ट कर रहे हैं जस्टिस, ठीक है, ठीक है, ये ऐसा मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। उसके बाद गाइज अगला कार्ड है नाइन ऑफ सोर्ड्स। तो कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लगता है कि आपके पार्टनर रातों को रोते हैं, और जो जिस भी Third Party के साथ है वो खुश नहीं है, और ऐसा लग रहा है कि वहां पर रातों को रोते हैं। एंड सिक्स ऑफ सोर्ड्स दिखा रहे हैं कि वहां से मूव ऑन करना चाहते हैं, ठीक है, उस जगह से मूव ऑन करना चाहते हैं जहां पर भी ये रातों को रोते हैं, ठीक है। अगर ये Third Party के साथ है तो Third Party के साथ आप कंडीशन देखिएगा इस कैसी है आपके पार्टनर्स की। आपको कहीं खुश दिख रहा है कि आपके पार्टनर्स? मुझे तो नहीं दिख रहा है आपके पार्टनर्स इतना ज्यादा खुश Third Party के साथ। सो ऐसा लग रहा है कि आपके पार्टनर्स ना उस जगह से ट्रैवल करना चाहते हैं, मूव ऑन करना चाहते हैं उस जगह से जहां पर भी Third Party है।
ये गाइस ऐसा लग रहा है कि आपके पार्टनर भाग जाना चाहते हैं। उसके बाद गाइस चैरियट आया। सो चैरियट दिखाता है एक पावरफुल पोजीशन को। सो ऐसा हो सकता है कि पास्ट में आपके पार्टनर काफी ना you know chariot वाले उसमें रह, रहा करते थे, you know आपके साथ जब ये रहे तो काफी ये ऐसे इंसान थे कि काफी बोल्ड इंसान थे, काफी डर, डरपोक टाइप इंसान नहीं थे। जब आप, आप मतलब जब वो आपके साथ रहे रिलेशनशिप में, जब आपका रिलेशनशिप इनके साथ अच्छा रहा तो इनकी कुछ पर्सनैलिटी अच्छी थी, ठीक है। ये हमेशा ही स्टैंड लिया करते थे, you know इनकी काफी पावरफुल इनका ऑरा था, पॉजिटिव ऑरा था, लोग इनसे अट्रैक्ट होते थे। पावरफुल पोजीशन हो सकता है या आपके पार्टनर किसी अच्छी जगह पर जॉब करते हो, स्टेबल हो, कुछ लोगों के साथ ये बात रेजोनेट करेगी। बट जो भी था ये उस टाइम काफी अच्छे थे, लेकिन Third Party के साथ रहते रहते आपके पार्टनर्स देखिए टेन ऑफ सोर्ड्स में चलेगा। मुझे ऐसा लग रहा है कि आपके पार्टनर्स ना पहले बहुत एक्शन के मूड में रहा करते थे, जब ये Third Party से नहीं मिले थे या जब ये आपके साथ थे तो ये काफी, ये मुझे ये रीडिंग थोड़ी सी अजीब सी लग रही है गाइस, जैसे कार्ड्स निकल कर आए उस हिसाब से मैं आपको बता रही हूँ। अगर ये रीडिंग आपसे रेजोनेट करे और आपके पार्टनर इस तरह की सिचुएशन में आपके साथ रहे हों तो प्लीज कमेंट कीजिएगा ताकि मुझे क्लियर हो कितनों के साथ रेजोनेट कर रहा। आपके पार्टनर जब आपके साथ रहे ना तो वो चैरियट वाले एक्शंस में रहते थे, ठीक है। जब Third Party आप लोगों के बीच में आई या किसी ने आप लोगों के कनेक्शन में मतलब you know डालने की कोशिश की, फूट डालने की कोशिश की, तब आपके पार्टनर्स चेंज हुए। लेकिन जब तक वो आपके साथ रहते थे वो कुछ इस तरीके से थे, चैरियट वाले, या मतलब एक पावरफुल इंसान लगते थे, ठीक है। एक ऐसा लगता था कि इंसान कभी धोखा नहीं देगा, कभी झूठ नहीं बोलता है, ठीक है। ऐसा भी हो सकता है कि आपके पार्टनर्स you know हमेशा स्टैंड लेने के लिए भी रेडी रहते थे। ऐसा भी हो सकता है कि अगर आपसे कोई कुछ बोल दे तो ये उसको जाके मतलब you know मार देना या फिर you know किसी का सुनना नहीं, सुन के लेना नहीं, कुछ ऐसे आपके पार्टनर मुझे पास्ट में दिखाई दे रहे हैं। लेकिन राइट now Third Party के साथ आपके पार्टनर टेन ऑफ सोर्ड्स वाली कंडीशन में हो गए। उनको ऐसा लगता है कि दस तलवारें उनके सर के मतलब शरीर के ऊपर है, घायल इंसान, जख्मी इंसान मुझे आपके पार्टनर्स दिखाई दे रहे हैं। सो, जिस तरीके के कार्ड्स आते हैं फिर मुझे उसी तरीके का एक्सप्लेनेशन यहाँ पर गाइस देना पड़ता है। सो, लिटरली मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि आपके पावर की, आपके जो पार्टनर्स थे वो चैरियट से कन्वर्ट हो गए टेन ऑफ सोर्ड्स में। और ये जिनके साथ भी रेजोनेट करेगा प्लीज कमेंट कि हाँ मैम मेरे पार्टनर काफी अच्छे थे जब वो मेरे साथ थे, काफी पावरफुल पर्सनैलिटी लगते थे, ऐसा लगता था कि ये कुछ भी कर सकते हैं मेरे लिए, है ना, अपनी फैमिली को भी मना सकते हैं या ये मुझे नहीं खो सकते, बाकी सब कुछ कर सकते हैं। काफी इनकी ऐसी पर्सनैलिटी रही होगी, काफी इनने वादे कस्में भी आपके साथ खाए होंगे और थे वो इस टाइप में, ऐसा नहीं है। जब किसी ने आपके कनेक्शन में फूट डाली या मतलब कोई Third Party आप लोगों के बीच में आ गई ना, उसके बाद आपके पार्टनर्स ऐसे हो गए, nine of swords, ten of swords, six of swords, swords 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 की एनर्जी है। मैजिशियन दिखा रहा, मैनिफेस्ट कर रहे हैं। क्या मैनिफेस्ट कर रहे हैं? जस्टिस मैनिफेस्ट कर रहे हैं। ऐसा लग रहा है आपके पार्टनर्स जस्टिस को मैनिफेस्ट कर रहे हैं कि भगवान प्लीज जस्टिस कर दो मेरे साथ, मुझे इसके साथ नहीं रहना। कुछ ऐसी मुझे दिखाई दे रही वाइब्स, क्योंकि फोर ऑफ कप्स के नीचे मैजिशियन निकल कर आया, तो कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि ये जो मैजिशियन है ना, आपके पार्टनर मैनिफेस्ट कर रहे हैं। क्या मैनिफेस्ट कर रहे हैं? कि वो यही मैनिफेस्ट कर रहे हैं कि मुझे इसके साथ नहीं रहना, मुझे इसका प्यार नहीं चाहिए, मुझे मुझे मेरे वाली का ही प्यार दे दो जिसके साथ मैं रहता था। <laughs> मतलब मुझे मेरे जिसके साथ मैं पहले रहा करती थी या रहा करता था उसका प्यार मुझे चाहिए। जस्टिस मांगते हुए दिखाई दे रहा है। ऐसा भी हो सकता है गाइस कि आपके पार्टनर्स के लाइफ में इस टाइम जस्टिस चल रहा हो, ये कर्मा फेस कर रहे हो। ऐसा भी यहाँ पर हो सकता है कि आपके पार्टनर कर्मा फेस कर रहे हो, क्योंकि फाइव ऑफ सोर्ड्स भी है गाइस, यहाँ से you know hanged man भी है गाइस, यहाँ से टू ऑफ पेंटिकल्स भी है। सो गाइस ऐसा दिख रहा है कि आपके पार्टनर जगल कर रहे हैं, जगल कर रहे हैं, कभी मतलब सिचुएशंस को बस दिन भर सोचते रहते हैं, एनालाइज करते रहते हैं, ये करूं वो करूं, मतलब देखिए टू ऑफ पेंटिकल दिखा रहा है लिटरली बस सोचना सोचना सोचना, ओवर थिंकिंग, ठीक है। उसके बाद हैंगमैन दिखा रहा है कि डिवाइन ना इनको इस टाइम उल्टा लटका दिया पेड़ से, ठीक है। ऐसा लग रहा है कि आप देखिए ये इंसान उल्टा लटक के अपने सर को पकड़े हुए है। हैंगमैन ऐसा लग रहा है कि इनकी ये डिले सिचुएशन को भी दिखाता है। आपके पार्टनर अपने ही सर को पकड़कर बस सोचे जा रहे हैं, सोचे जा रहे हैं अपनी गलतियों के बारे में, अपनी कमियों के बारे में। डिवाइन इस टाइम आपके पार्टनर्स को उल्टा लटकाए हुए हैं, है ना। ऐसा भी हो सकता है जस्टिस यहाँ पर निकल कर आए, डिवाइन प्रेजेंस ऐसा हो सकता है कि यहाँ डिवाइन का गेम चल रहा है, डिवाइन इंटरवेंशन चल रही है, आपके पार्टनर कर्मा फेस कर रहा है, क्योंकि फाइव ऑफ सोर्ड्स का भी कार्ड है। सो ऐसा लग रहा है कि आपके पार्टनर्स को ना लिटरली ट्रिगर्स दिए जा रहे हैं जो भी कार्मिक लोग इनकी जिंदगी में मौजूद हैं उनकी वजह से। सो गाइज आपके पार्टनर Third Party के साथ देख लो क्या हाल है। आप लोग Third Party Third Party पर रीडिंग करने के लिए बोलते हो, सो ये आपके पार्टनर्स Third Party के बारे में सोचते हैं। ये Third Party के कार्ड यहाँ पर निकल कर आए हैं, ठीक है। यहाँ से भी हाई प्रीस्टेस है, सेवन ऑफ वॉन्ड्स है। सो गाइस मुझे तो आपके पार्टनर्स की स्थिति सही नहीं दिखाई दे रही बिल्कुल भी Third Party के साथ। इनफैक्ट आपके पार्टनर एक चैरियट वाले एक्शन में रहा करते थे और अब टेन ऑफ सोर्ड्स में कन्वर्ट हो गए, जस्ट नीचे वो निकल कर आया है। सो ये है Third Party के साथ कार्ड्स, ठीक है। चलिए गाइस अब हम आपके लिए देखते हैं। ये Third Party के कार्ड्स मैं यहाँ रखती हूँ, अब लेते हैं आपके लिए कार्ड्स, ठीक है। प्लीज एंजल्स गाइड करें, मेरे व्यूअर के पार्टनर मेरे व्यूअर्स के बारे में क्या सोच रहे हैं, मेरे व्यूअर्स के पार्टनर्स मेरे व्यूअर्स के बारे में क्या सोच रहे हैं। King of pentacles, page of cups, ये उछल के आया है, अरे वाह, देखिए गाइस ये कार्ड उछल के आया था। देखिए नाइन ऑफ पेंटिकल्स, ये भी उछल के गिरा है, एक और उछल के गिरा है, तो देखते हैं क्या है। ओके, सेवन ऑफ कप्स है, लवर्स है गाइस, लवर्स का कार्ड है, एंड यहाँ से सिक्स ऑफ कप्स है। वाओ वाओ, इट्स अमेजिंग, ठीक है। चलिए तो आपके बारे में क्या सोचते हैं गाइज, आपको कार्ड देख के समझ में तो आ रहा होगा कि आपके पार्टनर्स आपके बारे में क्या सोचते हैं, ठीक है। लेकिन चलिए मैं फिर भी बताती हूँ। आपके पार्टनर्स ऐसा सोचते हैं कि you know आपके लिए तो उनको जब आपको वो तभी पा सकते हैं जब वो काफी स्टेबल हों, ठीक है। वो आपको तब तक नहीं पा सकते जब तक वो अपनी लाइफ में स्टेबल नहीं है या वो कुछ अचीव नहीं कर लेते, क्योंकि उन्हें ऐसा लगता है कि आप तब तक नहीं मानोगे या आपकी फैमिली मान नहीं मानेगी, या फिर उन्हें खुद ही ऐसा लगता है कि आप एक अच्छी लाइफ को डिजर्व करते हो, तो उन्हें आपको पाने के लिए अबंडेंट बनना जरूरी है। ऐसा मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। अगर आपके पार्टनर्स, आप लोग मैरिड हो ऑलरेडी, तभी भी आपके पार्टनर्स you know हमेशा कोशिश करते रहते हैं कि वो आपको खुश रखें, आपके बच्चों को खुश रखें। और अगर आप मैरिड नहीं हो तो वो सोचते हैं कि आपसे शादी करना है या फिर कुछ भी। सो गाइज आपके पार्टनर्स हमेशा ही स्टेबिलिटी में लगे रहते हैं और अभी भी मुझे ऐसा लग रहा है कि वो आपके बारे में ऐसा सोचते हैं कि आप एक अच्छी लाइफ को डिजर्व करते हो, तो आपके आपको अपनी लाइफ में लाने के पहले या फिर हमेशा ही जब भी, भी आपको अपनी लाइफ में रखना है उन्हें हमेशा ही स्टेबल रहना पड़ेगा, क्योंकि एक आप अच्छी लाइफ को डिजर्व करते हो, ऐसा मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। उसके बाद गाइज यहाँ पर नाइन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड, आपको वो इंडिपेंडेंट एनर्जी में देखते हैं, आपके लिए वो ऐसे देखते हैं कि आप हमेशा ही खुश रहते हो, आप मतलब आप ऐसे इंसान हो ना गाइस कि आप दूसरों को प्यार देना भी जानते हो, ठीक है। आप खुद जब कोई इंसान दूसरों को प्यार दे सकता है तो ऑब्वियस सी बात है वो खुद से तो प्यार कर ही सकता है ना गाइस। अगर कोई इंसान दूसरे को खुश रख सकता है तो ऑब्वियस सी बात है वो खुद को भी खुश रख लेगा, ठीक है। कुछ लोग होते हैं ना जो समझ नहीं पाते, उन्हें लगता है कि मैं दूसरों के लिए तो बहुत कुछ कर सकता हूँ लेकिन मुझे अपनी खुशी के लिए दूसरों पर निर्भर रहने की जरूरत है, बट ऐसा नहीं है। अगर कोई इंसान खुद दूसरों को इतना खुश रख सकता है, दूसरों के लिए इतना कर सकता है, तो वो सोचिए अपने लिए खुद कितना कर सकता है, ठीक है। सो आपके पार्टनर आपको सेल्फ लव में देखते हैं, इंडिपेंडेंट एनर्जीज में देखते हैं, उन्हें लगता है कि आप फाइनेंशियली इमोशनली काफी इंडिपेंडेंट हो, आप अपनी लाइफ में ग्रो करते हो, अच्छा करते हो आप अपनी लाइफ में। सो आपको इन एनर्जीज में आपके पार्टनर्स देखते हैं। उसके बाद गाइस पेज ऑफ कप सिखा रहा है कि आपके पार्टनर्स आपको प्यार भरा ऑफर देना चाहते हैं, कॉल करना चाहते हैं, मैसेज करना चाहते हैं, अपने प्यार को ऑफर करना चाहते हैं, ठीक है, बताना चाहते हैं कि उनकी लाइफ में आपकी अहमियत क्या है, ठीक है। और ऐसा भी बताना चाहते हैं कि you know आप उनके लिए सब कुछ मायने रखते हो, ठीक है, आपसे ज्यादा अच्छा उनको कोई नहीं लगता, ऐसा पेज ऑफ कप्स यहाँ पर दिखा रहा है। और गाइस सेवन ऑफ कप्स दिखा रहे हैं कि आपके पार्टनर्स ना हमेशा इसी कंफ्यूजन में लगे रहते हैं कि वो आपके पास कैसे आए। पेज ऑफ कप्स के नीचे निकल कर आया है सेवन ऑफ कप्स, तो कहीं ना कहीं इस कप को यानी कि इस प्यार को ऑफर देने के लिए ना वो काफी सोचते हैं। सोच विचार मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है आपके पार्टनर्स की थिंकिंग में कि वो सोचते हैं कि कैसे जाया जाए, बहुत कंफ्यूजन आपके पार्टनर्स के माइंड में रहती है। उसके बाद गाइज नाइट ऑफ सोर्ड्स दिखा रहे हैं कि एक्शन लेके, क्विक एक्शन लेके, फास्ट एक्शन लेके आपकी तरफ आना चाहते हैं, क्योंकि गाइज आपसे काफी ज्यादा प्यार करते हैं। लवर्स दिखा रहे हैं गाइज काफी ज्यादा प्यार करते हैं। यहाँ सोलमेट्स और ट्विन फ्लेम का कनेक्शन मुझे दिख रहा है, मतलब सोलमेट्स का कनेक्शन यहाँ पर लिटरली निकल कर आया है। सिक्स ऑफ कप्स भी है बॉटम से। सो वो ऐसा सोचते हैं कि अपने डिवाइन काउंटर पार्ट के पास दोबारा से चले जाएं, भाग के चले जाएं। किंग ऑफ सोर्ड्स दिखा रहे हैं कि क्विक एक्शन लेके आपकी तरफ आना चाहते हैं। बहुत प्यार करते हैं गाइज आपके पार्टनर्स, काफी ज्यादा आपसे प्यार करते हैं। देखिए यहाँ पर भी सिक्स ऑफ कप्स का कार्ड है, तो कहीं ना कहीं आपको ही You versus third party में आप Third Party के लिए कार्ड्स देख लीजिए और आप यू के लिए यानी अपने लिए भी कार्ड देख लीजिए, ठीक है। यहाँ पे लवर्स का कार्ड है, सिक्स ऑफ कप्स का कार्ड है, नाइट ऑफ सोर्ड्स क्विक एक्शन को दिखा रहा है। सो आपके पास ही भागते हैं गाइज आपके पार्टनर, कितनी भी परेशानी क्यों ना हो। यहाँ से मून है, यहाँ से पेज ऑफ सोर्ड्स है, यहाँ से मून है गाइज कि ये अपनी बातों को ना फीलिंग्स काफी ज्यादा हाइड करते, ये अपनी बातों को जल्दी आपको एक्सप्रेस नहीं करते। अगर ये रीडिंग आपसे रेजोनेट हो तो प्लीज कॉमेंट करिएगा। गाइज यहाँ पर क्लियरली दिखाई दे रहा है कि आपके पार्टनर्स ना आपको सोशल मीडिया पे स्टॉक करते हैं, फीलिंग्स को हिडन रखते हैं। सो गाइज जिनसे भी ये चीज़ रेजोनेट करे ना, ठीक है, जिनके लिए भी ये रीडिंग निकल कर आई है, जिस जिससे भी ये रेजोनेट करे कि यस मैम मेरे पार्टनर्स हैं ऐसे, ठीक है, वो काफ़ी फीलिंग्स को हाइड करते हैं और इस तरीके के जिनके भी पार्टनर्स हैं, सो प्लीज़ आप लोग कमेंट सेक्शन में लिखिएगा कि यस मैम ये रीडिंग मुझसे रेजोनेट करती है। उसके बाद गाइज यहाँ पे सेवन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है, तो मुझे कुछ भी नहीं दिखाई दे रहा है आपके पार्टनर्स। प्लस गाइज यहाँ पर ट्रांसफॉर्मेशन का कार्ड है, सो हो सकता है काफ़ी लोग के पार्टनर्स का ट्रांसफॉर्मेशन चल रहा हो। सो लिटरली आप देख सकते हो बैक टू बैक किस तरीके के कार्ड्स आपके लिए निकल कर आए हैं और किस तरीके के कार्ड्स आपके पार्टनर्स के लिए निकल कर, सॉरी, किस तरीके के कार्ड Third Party के लिए निकल कर आए थे और आपके पार्टनर्स के किस तरीके के कार्ड्स आपके लिए निकल कर आए। ये गाइज आपके पार्टनर्स की फीलिंग्स हैं आपके लिए और Third Party के लिए, ठीक है। चलिए गाइज हम देखते हैं, यहाँ से देखते हैं गाइज और वो आपके बारे में क्या सोचते हैं। प्लीज एंजल्स गाइड करें मेरे व्यूअर्स के पार्टनर्स मेरे व्यूअर्स के बारे में क्या सोचते हैं। Disconnect and boredom, okay, crown chakra, material and spiritual prosperity, intuition, firm foundation. तीन कार्ड्स आए हैं, डेस्टिनी, लव बिगिंस एंड यहाँ से है टेम्पटेशन, ठीक है गाइज ये कार्ड्स खुद ही निकल कर आए हैं और यहाँ से है ट्रुथ, ओके, यहाँ से है होप। चलिए सो गाइज यहाँ पर क्या मुझे दिखाई दे रहा है कि आपके पार्टनर्स राइट now, आपके पार्टनर्स राइट now मुझे यहाँ पर ऐसे दिखाई दे रहा है कि आपके पार्टनर सबसे डिस्कनेक्ट हो रखे हैं इस टाइम। किसी से ये बात नहीं कर रहे, किसी से कोई इनको मिलना, किसी से भी मिलना इनको अच्छा नहीं लग रहा, ये सबसे डिस्कनेक्ट हो चुके हैं। क्राउन चक्रा पे इनकी काम चल रहा है इस टाइम, इनकी you know इनके क्राउन चक्रा को ओपन करने की कोशिश हो रही है। मटेरियल और स्पिरिचुअल लाइफ में आपके पार्टनर्स ग्रो करने की भी कोशिश कर रहे हैं। यहाँ पे लव बिगिंस का कार्ड है, सो गाइज आपके साथ न्यू बिगिनिंग करना चाहते हैं। इंट्यूशंस इनके इस कनेक्शन के लिए इनको, इस कनेक्शन के रिगार्डिंग इनके इंट्यूशंस इनको गाइड करते हैं कि आपके साथ क्या कनेक्शन है, ठीक है, आप लोग पास्ट लाइफ लवर्स हो या जिस तरीके से भी इनके इंट्यूशंस इनको बताते हैं इस कनेक्शन के बारे में, हो सकता है एंजल्स गाइडेंस मिलती हो इनको।
फर्म फाउंडेशन दिखा रहा है गाइस कि आपके पार्टनर्स ना चट्टान की तरह मजबूत हो रहे हैं इस टाइम। उनको भी इतनी तकलीफ दी जा रही है Third Party के द्वारा या कार्मिक्स के द्वारा, क्योंकि यहाँ से भी जजमेंट का कार्ड है, वहां से गाइस देखा था Third Party के लिए जस्टिस का कार्ड था, यहाँ से जजमेंट का कार्ड है। कहीं ना कहीं आपके पार्टनर्स में लाइफ में डिवाइन इंटरवेंशन इस टाइम चल रही है। यहाँ से डेविल का कार्ड भी निकल कर आया, टेम्पटेशन। सो कहीं ना कहीं आपके पार्टनर्स you know किसी ना किसी कर्मा साइकिल में है। ये तीनों कार्ड्स मुझे ये दिखा रहे कि आपके पार्टनर्स किसी ना किसी कर्मा साइकिल में हो और जिसके साथ भी you know ये आपके पार्टनर्स हैं वो Third Party जो कोई भी है वो कार्मिक मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही है। आपके पार्टनर्स को कर्मा लेसन देने आई है या आया है, जो भी है जिसकी लाइफ में, ठीक है। सो आपके पार्टनर्स मुझे यहाँ पर ऐसा दिखाई दे रहा है कि किसी कर्मा को, किसी साइकिल को फेस कर रहे हैं राइट now. ये आपके पार्टनर्स की सिचुएशन मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही है लिटरली, ठीक है। और गाइज यहाँ पर होप का कार्ड है, सो ये भी है कि आपके पार्टनर्स ने काफी ज्यादा होप बनाई हुई है। उन्हें ऐसा लगता है कि नहीं, एक दिन सब कुछ ठीक हो जाएगा, एक दिन सब कुछ यहाँ पर सॉर्ट आउट हो जाएगा। सो ये आपके पार्टनर्स की राइट now feelings यहाँ पर निकल कर आई हैं, ये उनकी लाइफ में चल रहा है ओवरऑल। Third Party के लिए भी मैंने बता दिया, आपके लिए भी मैंने बता दिया, ओवरऑल भी मैंने बता दिया कि आपके पार्टनर्स की लाइफ में ओवरऑल क्या चल रहा है, ठीक है। क्योंकि इस टाइम अगर वो आपके साथ नहीं है, Third Party के साथ है, सो गाइस Third Party के साथ उनकी जिंदगी में ये चल रहा है, ठीक है। एंजल की गाइडेंस मैं आपके लिए लेना चाहूंगी क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि आप लोग गाइडेंस पर डे मिलनी चाहिए कि आपको अपनी लाइफ में क्या करना है। Nothing will come of the situation. So guys आप लोगों से एंजल्स कह रहे हैं कि आप अपनी लाइफ पर फोकस कीजिए, नहीं तो आपकी सिचुएशन नहीं सुधरेगी। यहाँ से you and your loved ones are safe connection को सरेंडर कर दीजिए। आप जिस भी पार्टनर के लिए इतना परेशान हो रहे हैं वो पार्टनर भी सेफ है, आप भी सेफ हैं, आपका प्यार भी सेफ है। Third Party से जस्ट कर्मा लेसन देने आई है, वो चली जाएगी। सो आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है यहाँ पे, ठीक है। A time to give rather than take. So ये समय है, ठीक है, अपने बारे में सोचने का। जो जितना दे रहा है उसने उतना लौटा दीजिए, ठीक है। आपको ज़रूरत से ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, थोड़ा सा एडजस्ट कर लीजिए टाइम के साथ, एडजस्टमेंट्स आर रिक्वायर्ड। यहाँ पर emotions are running high. So अगर आपको बहुत ज़्यादा इमोशनल फीलिंग्स हैं किसी को लेके और आप अपने इमोशंस पे कंट्रोल नहीं कर सकते, सो एंजल्स आपसे कह रहे हैं कि इमोशंस पे थोड़ा सा कंट्रोल बनाइए, ठीक है। सुपर मून का कार्ड है यहाँ पे। A new start is coming. Angels आपसे कह रहे हैं कि आपकी लाइफ में न्यू स्टार्ट आएगा, डेफिनेटली आएगा, सब कुछ ठीक हो जाएगा अपनी लाइफ, आपकी लाइफ में। सो, अभी आप न्यू स्टार्ट के लिए रेडी uh, हो रहे हैं। The end of a tough cycle approaches. देखिए व्हील ऑफ फॉर्च्यून के जस्ट ऊपर आया है the end of a tough cycle approaches. So कहीं ना कहीं एंजल्स की ये गाइडेंस है कि uh, जो भी व्हील ऑफ फॉर्च्यून यानी कि जो भी साइकिल अभी आपके पार्टनर्स की लाइफ में चल रही है वो बहुत जल्दी खत्म हो जाएगी और उसी के साथ आपकी न्यू बिगनिंग होगी, ये टफ साइकिल खत्म हो जाएगी। यहाँ से show the world the real you, तब तक दुनिया को दिखाइए कि आप रियलिटी में कौन है, आप क्या कर सकते हैं। यहाँ से भी दो कार्ड्स आए हैं, Balance spirituality and practicality, what do you need to release, prosperity lies ahead and bring love into the situation. चार कार्ड्स अनफोल्ड हुए थे, सो मैंने आपको बता दिए, ठीक है। आप अपनी सिचुएशन में थोड़ा प्यार लाइए। अगर आपको बहुत तकलीफ हो रही है इस टाइम, तो आपसे कहा जा रहा है कि आप थोड़ा सा अपनी सिचुएशन में प्यार भरिए, ठीक है। आप प्यार से रहने की कोशिश कीजिए, कुछ भी खराब नहीं हुआ है। प्रॉस्पेरिटी को अचीव करने की कोशिश कीजिए, नेगेटिविटी को रिलीज कीजिए, टॉक्सिक लोगों को रिलीज कीजिए और प्रैक्टिकल और स्पिरिचुअल लाइफ में बैलेंस बनाइए, ठीक है। और यहाँ से भी है nothing yet set in stone, कुछ भी पत्थर पर नहीं लिखा है, सिचुएशंस कब ठीक हो जाएंगी आप भी नहीं पता कर पाओगे। सो ये है You Vs Third Party, ठीक है। ये है आपके पार्टनर्स की ओवरऑल फीलिंग और ये है आपके लिए गाइडेंस। अब आप आ, अपनी लाइफ में ग्रो करने की कोशिश कीजिए। सो गाइस ये थी आपकी रीडिंग। आई होप आपको रीडिंग पसंद आई हो। अगर आपको रीडिंग पसंद आई तो मेरे चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए एंड थैंक यू गाइस।